हलो दोस्तो, मेरा नाम है मुनाव गोलोच, मैं एक सोशल वर्कर हूँ और इस वक्त मैं मेरा भाहिंदर और वसे विरार के आयूग तलाए, यानि कमिशनर आफिस के बाहर खड़ा हूँ मैं एक हाथसा जो मेरे साथ कल रात 24 जुलाए, रात 12 वजे हुआ, सोशल मीडिया के माध्यम से वो आप लोगों के सामने में शेयर करना चाता हूँ और उसी की कम्प्लेंट करने के लिए आज मैं साइबर क्राइम में आया था, मैं चाता हूँ कि ये हाथसा किसी और के साथ ना हो और आप लोगों भी इस हाथसे से सतर कर रहे, हाथसा ये था कि कल मैं अपने घर में 12 बजे रात को अपने परिवार के साथ बैठा था, मुझ जिसका स्टेटस जो था वो लड़की का था और उसके अलावा जैसे स्क्रीन ओन हो गया, वो सामने एक न्यूड लड़की सामने आ गई और मैंने उसी को देखकर ये स्क्रीन को मैंने बन कर दिया, जैसे स्क्रीन बन करके मैंने उस नंबर को पूछा के वो इस तो उसने ऐस स्क्रीन रेकॉर्डिंग करके उसके साथ एक अलग वीडियो मर्च किया जो सामने एक न्यूड लड़के का था यनिके नंगे लड़के की वीडियो थी वो मेरे वीडियो को मेरे फेसको और उसको मर्च कर दिया और कहा कि ये आप लोगों ये मैं अभी फेस्बूक पे और करूंगा तो बोला नहीं मैं आपके फेस्बूक इंस्टाग्राम ट्विटर जितने भी आप सोशल मीडिया पर यूटूब के उपर मैं अप्लोड कर तो आपके फ्रेंड्स लोगों को उसने मेरे फ्रेंड लिस्ट के जितने भी प्रोफाइल थे सब के फोटो मुझे भेजना चालू के स्क्रीन शॉट के जरिए और बता रहे कि मैं इसको अभी सबको मैं टैक कर रहा हूं आप जल्दी पैसे भेजो मैंने उनको कुछ रिस्पॉंस नहीं दिया मैंने कहा मैं पॉलिस कंप्लेंट करूंगा मुझे इस तरह का ब्लैकमेल नहीं करना और मैंने उसको रिस द्रस्कोंस नहीं दिया मैंने यह थあ मेयरे घरवालों को कहा मैंने उसको कहा के कोई वीडियो आया कि उन्हों ने कहरे के हाथ से हर जेगेप YOUR स्काइम में दर्ज कलाई लिखित में उन्होंने कहा कि यह साइबर क्राइम का मेंटर है आप साइबर क्राइम में जाईए तो मैंने इस वक अभी साइबर क्राइम में मेरी मैंने लिखित कंप्लिंट दे दिया हूं और साइबर क्राइम के ऑफिसरों ने भी यह कहा कि यह सुबह सी पा कहना है कि कोई भी अन्नोन कॉल आप लोग मत उठाइए चाहे वो वीडियो कॉल हो चाहे वो फेस्बुक के जरीए फ्रेंड रिक्वेश्ट होती है नेहा शर्मा रिया शर्मा फलाने फलाने नाम से इसे कॉमन जो नेम्स होते फेमस नेम्से और लड़की का प्रोफाइल होगा आपको फ्रेंड रिक्वेश्ट भेजा जाएगा यह आप मत कीजिए यह बहुत ही बड़ा स्कैम चल रहा है तो आप उस पर एकदम सतर कराईए और अपने घर में अपने बच्चों को कॉलेज टूडे से वे लोगों तक पहुचाना मेरा परस्था ताकि यह और कोई इसका शिकार ना हो मैं तो यहां तक पहुच गया अगर आपके साथ यह हस्ता हुआ है तो आप भी इसकी रिपोर्ट साइबर क्राइम में जाईए नेट के उपर उसका पूरा साइट अवेलेबल है वहां जा